स्टूडेंट्स, हम आज सामाजिक शिक्षा के पहले खंड भूगोल के पहले अध्याय Bharat Ek Parichay के बारे में पढ़ेंगे। परिचय अपने आप में सार्थक शब्द है जिसका अर्थ है जान पहचान। Bharat Ek Parichay से भाव भारत हमारे देश से पहचान करना। Bharat Ek Parichay में हम भारत के क्षेत्रफल, जनसंख्या, जलवायु विभिन्नता, सांस्कृतिक विभिन्नता, जातीय विभिन्नता, धरातलीय विभिन्नता, भारत की सामाजिक, आर्थिक तथा राजनीतिक असमानताओं के बारे में पढ़ेंगे। पर आज मैं सिर्फ आपको भारत से जान पहचान ही करवाऊंगी। आओ शुरू करते हैं। ग्लोब को ध्यान से देखने पर हिंद महासागर में भूमि का एक त्रिभुजाकार विशाल खंड नजर आएगा। हिंद महासागर को अपना नाम देने वाला ये भूभाग आपका अपना देश भारत है। तीन ओर से हिंद महासागर से घिरा हुआ और उत्तर में हिमालय की ऊंची चोटियों से घिरा हुआ ये भाग बहुत विशाल एवं अथाह क्षमताओं वाला देश है। जनसंख्या के हिसाब से चीन के बाद दूसरा और क्षेत्रफल में सातवां स्थान हिंद विश्व में भारत को प्राप्त है। स्टूडेंट्स, ग्लोब पृथ्वी का मॉडल होता है। इसे देखकर हम अपनी पृथ्वी के बारे में पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। आप ग्लोब पर दुनिया के सात महाद्वीप देख रहे हैं। सात महाद्वीप हैं: उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप, अफ्रीका महाद्वीप, यूरोप महाद्वीप, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप, अंटार्कटिका महाद्वीप और एशिया महाद्वीप। आप देख रहे हैं एशिया महाद्वीप के दक्षिण में भारत स्थित है। आप ग्लोब पर भारत के नक्शे को देख रहे हैं। आप देख रहे हैं कि भारत के पैरों में इंडियन ओशियन है। इंडियन ओशियन को हिंदी में हिंद महासागर कहते हैं और हिंद महासागर का ये नाम भारत के नाम पर ही पड़ा है। आप नक्शे में देख रहे हैं कि भारत तीन ओर से हिंद महासागर से और उत्तर में हिमालय की ऊंची चोटियों से घिरा है। जनसंख्या मतलब भारत में रहने वाले लोगों के हिसाब से भारत का संसार में दूसरा स्थान है, यानी चीन की आबादी ही हमसे ज्यादा है। क्षेत्रफल के आधार पर हमारा संसार में सातवां स्थान है। कहने से भाव है कि जगह के हिसाब से हमारा सातवां स्थान है, मतलब दुनिया के छह और देशों के पास हमसे ज्यादा जगह है, ज्यादा जमीन है। अब हम आगे पढ़ेंगे। दक्षिणी एशिया का ये विशाल भूभाग एवं जनसंख्या वाला देश अपनी पुरानी परंपरा को दिल से लगाए हुए है। धीरे धीरे परिवर्तन के युग में प्रवेश कर रहा है। क्षेत्रफल की दृष्टि से इतना विशाल है कि जब पूर्व दिशा में अरुणाचल प्रदेश में सूर्य उदय हो रहा होता है तो पश्चिम में गुजरात के सौराष्ट्र क्षेत्र में अभी रात ही होती है। तापक्रम में इतनी विभिन्नता है कि दुनिया की हर फसल उगाई जा सकती है।
ऊपर आपने पढ़ा और सुना, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत इतना विशाल है कि जब पूर्व दिशा में अरुणाचल प्रदेश में सूर्य उदय हो रहा होता है तो पश्चिम में गुजरात के सौराष्ट्र क्षेत्र में अभी रात ही होती है। बच्चों, इस तथ्य को मैं आपको भारत के नक्शे द्वारा समझाऊंगी। आप भारत का नक्शा देख रहे हैं। नक्शे के दाईं ओर पूर्व में अरुणाचल प्रदेश है और नक्शे में आपके बाईं ओर <clears throat> गुजरात है। पूर्व में अरुणाचल में से लेकर पश्चिम में गुजरात तक की दूरी 2933 किलोमीटर है। आपको पता ही है कि सूर्य पूर्व से निकलता है। पश्चिम में गुजरात के सौराष्ट्र तक पहुंचने में उसे 2933 किलोमीटर की दूरी तय करनी पड़ती है और इस दूरी को तय करने के लिए सूर्य को दो घंटे का समय लगता है। इसलिए जब अरुणाचल प्रदेश में सूर्य उदय हो रहा होता है तो गुजरात में स्थित सौराष्ट्र में अभी रात होती है। अब हम आगे पढ़ेंगे। सौ करोड़ की जनसंख्या वाले देश में ये आबादी लगभग छः लाख गांवों तथा पाँच हजार कस्बों व शहरों में विस्तृत है। उनतीस राज्यों व सात केंद्र शासित प्रदेशों वाले इस देश में बाईस राष्ट्रीय मान्यता प्राप्त भाषाओं के अतिरिक्त सैकड़ों अन्य बोलियां बोली जाती हैं। अनेकों धर्म व जातियों के लोग यहाँ सदियों से रह रहे हैं, जो अनेकों धर्मों का पालन करते हैं। कुल मिलाकर हिंदू संस्कृति के व्यापक ढांचे से बंधे हुए हैं। स्टूडेंट्स, हमारे देश के ज़्यादातर लोग गांव में रहते हैं। हमारे देश में पहले उनतीस राज्य व सात केंद्र शासित प्रदेश थे। अब हमारे देश में अट्ठाईस राज्य व आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं, क्योंकि पिछले साल इकतीस अक्टूबर को जम्मू कश्मीर और लद्दाख को केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया है। केंद्र शासित प्रदेश से मतलब जिन राज्यों का शासन प्रबंध केंद्र चलाती है। हमारे देश में बहुत भाषाएं बोली जाती हैं, पर इनमें से बाईस भाषाओं को राष्ट्रीय मान्यता प्राप्त है। स्टूडेंट्स, आज़ादी के बाद भारत में प्रजातंत्र, धर्मनिरपेक्षता एवं समाजवाद को अपनी राष्ट्रीय नीति का आधार बनाकर सम, विश्व समुदाय का ध्यान अपनी तरफ आकृष्ट किया है। आज भारत विश्व का सबसे बड़ा प्रजातंत्र देश है। इस देश ने इस शताब्दी के छठवें दशक के उत्तरार्ध में हरित क्रांति के द्वारा उत्पादन में अभूतपूर्व वृद्धि कर एक बार फिर सारी दुनिया को चकित कर दिया। आज देश में कृषि एवं उद्योगों का मजबूत आधार है। विदेशी पूंजी निवेशक आज भारतीय अर्थव्यवस्था में अपनी पूंजी लगाने के लिए ललायित हैं। देश ने अंतरिक्ष तकनीकी में अभूतपूर्व प्रगति की है।
स्टूडेंट्स, आज़ादी के बाद भारत में प्रजातंत्र भाव लोकतंत्र, लोगों का, लोगों के लिए, लोगों द्वारा शासन स्थापित किया गया है। भारत को धर्मनिरपेक्ष कहा जाता है। भाव भारत में रहने वाले सभी लोग अपने धर्म को मान सकते हैं, पालन कर सकते हैं, भाव अपनी पूजा अर्चना कर सकते हैं, पर भारत का अपना कोई धर्म नहीं है। समाजवाद से भाव जिसमें नागरिकों को सामाजिक और आर्थिक क्षेत्र में समानता प्राप्त है, किसी से कोई भेदभाव नहीं किया जाता। भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है। भारत ने हरित क्रांति द्वारा, हरित क्रांति से भाव भारत के किसानों द्वारा उन्नत बीजों के प्रयोग की नई तकनीक से गेहूं और चावल की पैदावार में बहुत अधिक बढ़ोतरी की गई। दुनिया के बड़े-बड़े निवेशक भारतीय अर्थव्यवस्था में पूंजी अर्थात पैसा लगाना चाहते हैं। भारत ने अंतरिक्ष तकनीकी में भी बहुत तरक्की की है। स्टूडेंट्स, हम आगे देखेंगे कि भारत के के बारे में जानने के लिए और क्या है। स्टूडेंट्स, लेकिन इन महत्वपूर्ण उपलब्धियों के बीच अनेकों काले धब्बे भी हैं। भारत में दुनिया के सबसे ज़्यादा निरक्षर लोग रहते हैं। देश की एक तिहाई से भी ज़्यादा जनसंख्या गरीबी रेखा के नीचे रहती है। देश में सामाजिक, राजनीतिक एवं आर्थिक असमानताएं अत्यधिक हैं। जहां केरल में दस में से नौ स्त्रियां साक्षर हैं, वहीं बिहार में ये औसत दस में से तीन का है। आर्थिक विषमताओं का ये हाल है कि देश के उच्च वर्ग के बीस प्रतिशत लोग राष्ट्रीय आय का पचास प्रतिशत हिस्से के मालिक हैं, तो दूसरी ओर गरीब तबके के सत्तर प्रतिशत लोगों का हिस्सा मात्र बीस प्रतिशत है। स्टूडेंट्स, हमने भारत की बहुत सारी प्राप्तियों के बारे में पढ़ा, पर इन प्राप्तियों के साथ भारत में कुछ बुराइयां भी हैं। दुनिया के सबसे ज़्यादा अनपढ़ लोग भारत में ही रहते हैं। एक तिहाई लोग गरीबी रेखा से नीचे रहते हैं। गरीबी रेखा से नीचे से अभिप्राय है वह लोग जिनको 2250 कैलोरीज का भोजन भी प्राप्त नहीं होता। भारत में चाहे वो सामाजिक, राजनीतिक या आर्थिक हो, असमानताएं बहुत ज़्यादा हैं। जहां केरल में दस में से नौ औरतें पढ़ी लिखी हैं, तो बिहार में दस में से तीन औरतें ही पढ़ी लिखी हैं। भारत के अधिकतर पैसे पर अमीरों का कब्जा है। स्टूडेंट्स, आज हम भारत के बारे में इतना ही जानकारी प्राप्त करेंगे। स्टूडेंट्स, अब आपने इस ऑडियो को ध्यान से सुनकर और ई बुक के पेज फर्स्ट को अच्छी तरह से पढ़ के इसे नोटबुक पर नोट डाउन करने के बाद आपको मेरे द्वारा बनाए एमसीक्यू के आंसर अपनी कॉपीज पर लिखने हैं।
आपके बहुविकल्पीय प्रश्न हैं। पहला है, जनसंख्या की दृष्टि से भारत को विश्व में कौन सा स्थान प्राप्त है? ऑप्शंस हैं, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। सेकंड है, क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त है? ऑप्शंस हैं, पहला, पांचवा, नौवां, सातवां। तीसरा ऑप्शन, तीसरा क्वेश्चन है, भारत के डैश राज्य में स्त्री साक्षरता सबसे अधिक है। चौथा है, भारत की आकृति कैसी है? ए ऑप्शन है, ए चतुर्भुज, बी आयताकार, सी त्रिभुजाकार, डी अंडाकार। आपका पांचवा क्वेश्चन है, भारत में डैश राष्ट्रीय मान्यता प्राप्त भाषाएं हैं। आपको ये अपनी कॉपीज पर नोट डाउन करना है इनके आंसर, और बाद में मेरे को बताना भी है कि इनके आंसर कौन है, कौन से हैं। अगर आपको ना समझ में आए तो आप मेरे से फ़ोन पर भी इनके आंसर पूछ सकते हैं।